Hello students, welcome to Faisal Concepts. Students, आज के वीडियो में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है arithmetic and Logic Instructions और डिफरेंट प्रोग्राम्स जो हमारे पास गिवन होंगे विद द डिफरेंट examples हम इनको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं Arithmetic Instructions की, तो Arithmetic Instructions में हमारे पास कुछ अनसाइंड नंबर्स होते हैं जिनको हम, अ, अ, यूज़ करते हैं डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए, लेकिन उनका कोई साइन नहीं होता विद नो बिट्स। और उसमें हम, अ, जो है डिफरेंट ऑपरेंड्स जो हम यूज़ करते हैं between the zero zero to F F H eight bit data को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब अगर हम बात कर लेते हैं कि अगर हमने, अ, अनसाइंड नंबर्स की एडिशन करनी होगी तो वो हम किस तरह से कर सकते हैं। To perform the addition of unsigned numbers, तो वो हम इस तरह से कर सकते हैं कि add a comma source, right. अब ए क्या है, एक्यूमुलेटर है, और सोर्स जो है जहाँ से आपने उसको कोई ना कोई वैल्यू देनी है। अब यहाँ पर आप एग्जांपल देख सकते हैं कि अब आपने इसको ऐड करना है, राइट, मूव ए, उसमें आपने वैल्यू जो है एफ सिक्स की वो मूव करा दी, राइट, और फिर कहते हैं ऐड ए और उसमें आपने ज़ीरो बी एच की वैल्यू मूव करा दी। तो यहाँ पर अब देखें अगर हम इसको हम मैनुअली यहाँ पर ऐड करते हैं तो आप इस तरह से ऐड कर सकते हैं। अब बी, बी जो है ना आपके पास, इसको हेक्सा में आपने देखना है कि बी आपके पास क्या होता है, बी आपके पास 11 होता है, राइट। तो इसको आपने ऐड करना है, फिर आपने एफ और ज़ीरो को आपने ऐड करना है इस तरह से। अब आपने ऐड कर दिया तो अब ये आपके पास जो, अ, कोड होगा ना, आप उस तरह से भी कर सकते हैं, और आप अगर इसको मैनुअली करना चाहते हैं आप इसको मैनुअली भी कर सकते हैं। लेकिन बेसिक जो आप ऐड जो एडिशन है उसके लिए आप इंस्ट्रक्शन जो यूज़ करते हैं वो आप ऐड की यूज़ करते हैं दो ऑपरेंड्स को ऐड करने के लिए। पहले आपका जो है डेस्टिनेशन आ जाएगा, सेकंड आपका आ जाएगा सोर्स कि आप कहाँ से इसको वैल्यू दे रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं कि ऐड इंस्ट्रक्शन अगर हम डिस्कस करें कि कोई five, we discussed program to five the sum was purposely, तो ये सारी आपके पास बातें वही आ जाती हैं जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर और एडिशंस के नंबर हैं कि हम कहते हैं कि दो नंबर्स हमारे पास स्टोर हैं रजिस्टर आर ज़ीरो और आर वन में। अब हमने वेरीफाई करना है कि उन दोनों का सम जो है is greater than F F H. तो अब हम वेरीफाई करेंगे। अब ये कोड है कि आर ज़ीरो से कंटेंट ए में डाल दो, राइट, फिर आर वन से कंटेंट जो है वो ए में ऐड कर दो। फिर यहाँ पर यूज़ किया गया है एक चेक लगाया है कि जंप कैरी, मतलब कि अगर कैरी आता है तो हम कहते हैं कि if sum is greater than F F H, तो यहाँ पर एक कैरी आएगा और ये जंप कर जाएगा हमारे पास, राइट। अब यहाँ पर अगर हम कहते हैं कि एस जंप मतलब शॉर्ट जंप है तो वो नेक्स्ट पे जंप करेगा, यहाँ पे जंप करेगा, राइट। तो अगर कैरी ज़ीरो है तो वो एग्जिट हो जाएगा, राइट।
तो वो एग्जिट कर जाएगा, राइट। और यहाँ से अब देखें कि नेक्स्ट पे आएगा तो वो no operation, do nothing, end और एंड ऑफ फाइल, तो वो एग्जिट कर जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर मैसेज है, अगर यहाँ पर हमारे पास अगर कैरी होता है जंप कैरी में तो ये मैसेज पे आएगा और फिर क्या करेगा कि y में जो है ना, अब यहाँ पर अगर कैरी वहाँ पर ऊपर आता है तो y के कंटेंट्स जो है ना, अब कहता है कि move y into the A, तो वो a में मूव कर जाएगा। नेक्स्ट होगा move P one comma A, तो अब ये जो मैसेज होगा ना ये y का, ये पी वन पोर्ट वन में जो है वो मूव कर देगा। तो इस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि भाई जो उन दोनों का सम है वो हमारे पास ग्रेटर है एफ एफ एच से या नहीं, राइट। अब नेक्स्ट आ जाता है कि ऐड सी। अब कैरी की अगर हम बात कर लेते हैं कि हाँ लेट सपोज हम दो ऑपरेंड्स को ऐड कर रहे हैं, 16 बिट का डाटा हमारे पास है और कैरी का हमारे पास इशू आ गया, तो वो हम किस तरह से ऐड विथ कैरी किस तरह से कर सकते हैं। अब लेट सपोज यहाँ पर देखें कि हमारे पास when the first byte is added, हम कहते हैं E seven plus eight D, इसको ऐड करते हैं तो 75 आया और एक कैरी आ गया। अब कैरी को हम कहते हैं is propagated to the higher byte which result in three C plus three B plus one is equal to seventy eight. तो अब ये जो कैरी यहाँ से आया ना, इसको आपने इसके साथ ऐड करना है। अब अगर हम देखें तो बी की वैल्यू हमारे पास 11 होती है और सी की वैल्यू 12 होती है, राइट। इस तरह से आप इसको अगर ऐड करें, बी की वैल्यू 11 और यहाँ से 12, तो हमारे पास, अ, क्या वैल्यू आ जाती है। अब देखें 12 और 11 23 आ गई। अब इसमें जो है ना आप अगर 16 ऐड कर देते हैं तो आपके पास वैल्यू आ जाती है 38। तो फिर जो है ना उसमें से दोबारा से एक कैरी आपका ऊपर चला जाता है। इस तरह से आप जो है कैरी को जो है उसके साथ ऐड कर सकते हैं। तो देखें थ्री प्लस थ्री सिक्स, एक कैरी आ गया और वो हमारे पास आ जाता है, अ, seven. Three three, three plus three six होना था और वो एक कैरी आ गया, वो आपके पास 7 हो गया, राइट। इसको अगर हम कहते हैं कि असेंबली लैंग्वेज में हम अब किस तरह से वो ऐड कर सकते हैं, तो अब सबसे पहले आपने सी को क्लियर कर दिया, फिर आपने, अ, ए में जो वैल्यू मूव कर दी, ई सेवन वैल्यू मूव कर दी, देन ए में जो है आपने ऐड कर दी एट डी की वैल्यू, राइट। अब ये एडिशन हम परफॉर्म कर रहे हैं, राइट। तो उसके बाद आपने जो है अक्यूमुलेटर से वैल्यू जो है आर सिक्स में मूव कर दी, फिर उसमें एक और वैल्यू आपने मूव कर दी एक्यूमुलेटर में थ्री सी एच, फिर उसमें कैरी के साथ वैल्यू ऐड कर दी थ्री बी। तो इस तरह से आप जो है असेंबली लैंग्वेज के अंदर भी एडिशन परफॉर्म कर सकते हैं, एडिशन विद कैरी।
यहाँ पर भी आप देख लें तो यहाँ पर आप देखें कि अब यहाँ पर एक कैरी आया है तो इसको हमने ऐड विद कैरी किया है, राइट। तो इस तरह से आप एडिशन परफॉर्म कर सकते हैं असेंबली लैंग्वेज के अंदर भी। अब नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं, हमारे पास आ जाता है BCD number system, जो बाइनरी कोडेड डेसिमल सिस्टम है, जो हमारे पास ज़ीरो टू नाइन तक बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होती है डिजिट की, वो हम किस तरह से कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारे पास दो तरह की BCDs हैं, अनपैक्ड और पैक्ड। अब अनपैक्ड की बात कर लेते हैं तो हमारे पास जो lower four bits of the number हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं BCD number को और द रेस्ट बिट्स हमारे पास ज़ीरो होते हैं, राइट। यहाँ पर देखें ये वाले लोअर जो है BCD को कर रहे हैं और बाकी ज़ीरो को। और जो पैक्ड में करते हैं कि सिंगल बाइट हमारे पास जो होता है वो टू BCD number के इक्वल होता है, one in the lower four bits and one in the upper four bits. अब ये जो है ना देखें हमारे पास ये फोर बिट्स और ये फोर बिट्स, तो ये हमारे पास दो BCD number मिल के जो है एक सिंगल बाइट बनाते हैं, क्योंकि बाइट हमारे पास एट बिट्स के इक्वल होता है। तो four bits plus four bits equal to eight, one byte बना लिया। अब पैक्ड BCD addition अगर हम परफॉर्म करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि there is a problem while adding packed BCD which needs to be corrected, right. Problem हमारे पास ये आती है कि हम जब BCD packed numbers को ऐड कर देते हैं तो रिज़ल्ट हमारे पास BCD में नहीं आता, whereas adding BCD numbers give must give a BCD result. तो हमारे जब BCD numbers को ऐड करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट भी BCD में आना चाहिए। तो इस प्रॉब्लम्स को जो है ना हम इसको डील करते हैं माइक्रो प्रोसेसर्स जो यूज़ करते हैं 8051 के थ्रू, उसके थ्रू हम इसको डील करते हैं, राइट। अब यहाँ पर कहता है कि मूव, अब ए में मूव किया 17, देन उसमें ऐड कर दिया 28 और जो रिज़ल्ट आया वो 45 आया। अब इसको करेक्ट करने के लिए वो कहता है कि प्रोग्रामर को ऐड करना चाहिए इसमें 6, ताकि इसको लोअर, लोअर डिजिट जो है इसका उसमें ऐड करना चाहिए 6 नंबर, राइट। अब जब उसमें 6 ऐड कर देगा, जो आपके पास 3F है, राइट, उसमें 6 ऐड कर दिया तो आपके पास आंसर आ जाएगा 45H। तो अब आप देख सकते हैं कि आपका जो आंसर है वो आपके पास BCD के अंदर आ गया है। तो अब जो आपकी इश्यू थी वो रेक्टिफाई हो गई है। अब अगर हम बात कर लेते हैं कि DA instruction की, इसमें क्या होता है कि हम जो एडिशन है उसके लिए डेसिमल एडजस्टमेंट करते हैं। वो किस तरह से करते हैं कि अब यहाँ पर जैसे कि हमने पहले PCT addition की बात कर ली थी तो हम उसको करेक्ट करने के लिए डी ए इंस्ट्रक्शन यूज़ करते हैं, जो कि सिक्स ऐड करता है लोअर निबल को या हायर निबल को जब हमें ज़रूरत आती है। यहाँ पर अब देखें कि हमने ए में मूव कर दिया फोर्टी सेवन एच, फिर बी में मूव कर दिया ट्वेंटी फाइव एच, दोनों को ऐड कर दिया और डी ए यूज़ कर दिया ए में एडजस्टमेंट करने के लिए कि adjust for the B C D addition, मतलब आंसर जो है उसको बी सी डी में लाने के लिए हमने एडजस्टमेंट कर दी। तो ये हमारे पास डी ए इंस्ट्रक्शन आ गया। अब अगर हम अनसाइंड नंबर की सब्ट्रैक्शन करना चाहते हैं तो हमारे पास और देखें कि अब हम कहते हैं कि हम दो तरह की सब्सट्रैक्शन के इंस्ट्रक्शंस होते हैं, एक है सब और एक है सब बी। तो सब बी मतलब सब्ट्रैक्ट विथ बोरो, एडिशन कर रहे थे तो ऐड और ऐड विथ कैरी, तो अब यहाँ पर बोरो का कॉन्सेप्ट आ जाएगा, राइट। यहाँ पर अब देखें कि अगर हम देखते हैं सब्ट्रैक्ट और विथ बोरो तो ए और सोर्स, और फिर हम कहते हैं कि इसी तरह से हम जो है उसकी परफॉर्म कर सकते हैं सब्ट्रैक्शन। इसकी अब हम आगे चल के अगर एग्जांपल देख लेते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अब सब्ट्रैक्शन हमने करनी है अनसाइंड नंबर्स की। तो यहाँ पर देखें कि subtraction with borrow when carry is equal to zero, तो उसकी सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर क्या किया है कि आपने take the two's complement of the source operand. अब जो सोर्स ऑपरेंड है ना उसका पहले टूस कॉम्प्लीमेंट लिया, फिर add it to the accumulator उसमें ऐड कर दिया और फिर कैरी को आपने इन्वर्ट कर देना है, राइट। अब यहाँ पर देखें कि हम कहते हैं कि हमने सबसे पहले जो भी हमारा सोर्स है उसका टूस कॉम्प्लीमेंट लेना है, मतलब यहाँ पर अगर फोर सी उसमें ऐड करें तो फोर सी का हमने टूस कॉम्प्लीमेंट ले लिया, राइट। उसके बाद जो है जो दूसरा हमारा माइनस वाले रिज़ल्ट आया है उसमें उसको ऐड कर देना है, राइट। उसको ऐड करने के बाद हम कहते हैं कि जो हमारा कैरी आता है ना उसको इन्वर्ट कर देना है। अगर वन कैरी है तो उसको ज़ीरो कर देना है, अगर और अगर ज़ीरो है तो उसको वन कर देना है। इस तरह से हम अपनी subtraction with borrow परफॉर्म कर सकते हैं जो हमारे पास अनसाइंड नंबर्स की होती है। इसी तरह से ये आप अगर असेंबली लैंग्वेज में भी देख लें तो वो भी सेम मैकेनिज्म फॉलो करता है, राइट। तो इस तरह से आप subtraction with borrow कर सकते हैं जब कैरी आपका ज़ीरो होता है। अब नेक्स्ट अगर यहाँ पर देखें कि अब कैरी आपके पास वन आ गया तो सिंपल सी बात है कि बाकी सारा वही ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं, बस उसको आपने इन्वर्ट करके कैरी को ज़ीरो कर देना है। इसी तरह से आप असेंबली लैंग्वेज में भी आप कोड की बात कर लें तो सेम मैकेनिज्म ही फॉलो हो रहा होगा। अब अगर हम बात कर लेते हैं अनसाइंड नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन की, तो वो किस तरह से हो रही है कि यहाँ पर देखें आपने ए में कोई वैल्यू मूव कर ली, फिर बी में मूव कर ली, दोनों को मल ए बी और वो दोनों आपके पास आके मल्टीप्लाई हो जाएंगे दोनों ऑपरेंड्स। तो इस तरह से आप असेंबली लैंग्वेज के अंदर जो है मल्टीप्लिकेशन भी परफॉर्म कर सकते हैं। अब अगर आप डिवीजन परफॉर्म करना चाहते हैं उनकी, तो आप क्या करेंगे कि अब लेट सपोज अब देखें कि यहाँ पर आपने क्या किया, ए में वैल्यू मूव कर दी, फिर आपने बी में वैल्यू मूव कर दी और यहाँ पर मल की जगह आपने ये डी आई वी का साइन यूज़ कर देना है, तो वो आपके दोनों ऑपरेंड्स जो हैं उनको आपस में डिवाइड कर देगा, राइट। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि हमारे पास साइन नंबर और अरिथमेटिक ऑपरेशंस का जो आपस में कोरिलेशन है वो क्या है, वो हम देख लेते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से इंस्ट्रक्शंस रिक्वायर्ड होते हैं डिफरेंट अरिथमेटिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए। अब साइन नंबर्स का जो कॉन्सेप्ट है कंप्यूटर्स के अंदर, हम कहते हैं कि अब साइन, अब हम कहते हैं एवरीडे लाइफ में हम जो यूज़ करते हैं वो हम पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स यूज़ करते हैं। कंप्यूटर्स जो हैं वो हमारे पास, अ, यूज़ करते हैं different sort of the numbers. अगर साइन नंबर्स की बात कर लेते हैं तो इसके लिए मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स हमारे पास यूज़ होते हैं हमारे पास कंप्यूटर में। अब साइन बिट जो है, जो वन होता है उसको नेगेटिव नंबर के लिए यूज़ किया जाता है और जो ज़ीरो होता है उसको पॉजिटिव नंबर के लिए यूज़ किया जाता है। अब साइंड, अ, एट बिट ऑपरेंड्स की बात कर लेते हैं तो मोस्ट सिग्निफिकेंट डी सेवन जो है हमारे पास साइन होता है। ये यहाँ पर देखें कि अब सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से हम पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स को यूज़ करते हैं कंप्यूटर के अंदर। तो इसमें जो है ना ज़्यादा आपने कंफ्यूज नहीं होना। ये देखिए नेगेटिव नंबर्स हैं, पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो ये आप जो है ना इसको यूज़ कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर। और एट बिट अगर बनाना है तो जो भी आपके पास बिट्स हैं, अगर फोर बिट है तो उसको जो है ना आपने आ, आ, जो उसके पीछे है ना आपने उसके ज़ीरो वैल्यूज़ लगा देने हैं, राइट। और यहाँ पर एक और एग्जांपल है कि यहाँ पर अगर आप 8051 को माइनस थर्टी फोर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखें कि थर्टी फोर एच जो है आपने उसको दे दी है हमारे पास पॉजिटिव नंबर एक बाइनरी में। फिर आपने ईच बिट जो है उसको इन्वर्ट कर दिया, फिर आपने जो है हर एक में वन को ऐड कर दिया, राइट। तो जो आपका थर्टी फोर था अब वो आपके पास बन के आ गया है माइनस थर्टी फोर में। तो इस तरह से आप एक पॉजिटिव नंबर को चेंज कर सकते हैं नेगेटिव नंबर में भी। अब अगर हम बात कर लेते हैं लॉजिक और डिफरेंट इंस्ट्रक्शंस को हम कंपेयर कर लेते हैं तो हमारे पास apart from the input and arithmetic instructions कुछ हमारे पास जो वाइडली यूज्ड इंस्ट्रक्शंस हैं उनमें Logic Instructions का नाम भी आता है। इस ये हमारे पास डील करते हैं डिफरेंट बुलियन Logic Instructions के साथ जो कि हमारे पास एंड और एक्स और और कॉम्प्लीमेंट के होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं कि एंड के लिए हमारे पास लॉजिक्स यूज़ होते हैं वो हमारे पास आ जाते हैं कि A N L destination comma source, ये हमारे पास एंड के लिए यूज़ होते हैं। अब ये इंस्ट्रक्शन हमारे पास लॉजिक एंड को, अब ये एल जो है दैट इज़ लॉजिक, राइट।
लॉजिक एंड के ऊपर दो ऑपरेंड्स हैं और place the result in the destination, मतलब कि अब एंड का जो गेट का जो ऑपरेशन है वो परफॉर्म करेगा और जो रिज़ल्ट है ना वो आपका प्लेस कर देगा डेस्टिनेशन में, जो भी आप उसको डेस्टिनेशन दोगे। देखें A N L and logic, और उस पर एंड ऑपरेशन अप्लाई हो जाएगा, डेस्टिनेशन क्या है वहाँ पे आपका रिज़ल्ट आ जाएगा और सोर्स क्या है वहाँ से आपकी वैल्यू उसमें आ जाएगी। तो इस तरह से आपका एंड लॉजिक काम कर रहा है। और की बात कर लें तो सेम ही उसका भी सिंटेक्स है कि और एल और लॉजिक डेस्टिनेशन और सोर्स, तो इसके ऊपर आप क्या है कि दो ऑपरेंड्स के ऊपर और का ऑपरेशन अप्लाई हो जाएगा और जो भी आप जो वैल्यू देंगे उसको सोर्स से तो वो आपको उस पर परफॉर्म कर देगा और गेट। एक्स और की बात कर लें तो एक्स आर एल एक्स और लॉजिक अब डेस्टिनेशन में, अब उसके ऊपर क्या है कि एक्स और ऑपरेशन आपके दोनों ऑपरेंड्स पे अप्लाई कर देगा और रिज़ल्ट आपका जो है डेस्टिनेशन में जाके स्टोर कर देगा। तो ये आपके जो है एग्जाम्पल थे लॉजिक के। अब कॉम्प्लीमेंट अगर करवाना है तो अब सिंपली आप अगर एक्यूमुलेटर का कॉम्प्लीमेंट लेना चाहते हैं तो अब ए सी पी एल ए आपने लिख देना है तो अक्यूमुलेटर का आपका कॉम्प्लीमेंट ले लेगा। ये आपका बेसिकली हम इसको कहते हैं कि ये वंस कॉम्प्लीमेंट भी होता है। अब अगर हम बात कर लेते हैं rotate instruction and data serialization. अब क्या होता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस आते हैं जहाँ पर ज़रूरत पड़ती है कि हम ऑपरेंड को परफॉर्म करें, बिट वाइज रोटेशन उसकी करें। अब 8051 में R L R R L R L C R R C जो स्पेसिफिकली डिज़ाइन होते हैं एक्यूमुलेटर को रोटेट करने के लिए राइट और लेफ़्ट। तो आगे चल के जो है ना हम इन इंस्ट्रक्शंस को भी डिस्कस करते हैं कि किस तरह से 8051 को हम रोटेट कर सकते हैं उसमें एक्यूमुलेटर को राइट या लेफ़्ट। तो यहाँ पर आप देखें कि आर आर ए, तो ये क्या करेगा कि एक्यूमुलेटर को राइट रोटेट कर देगा, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर उसको लेफ़्ट रोटेट करना है तो रोटेट लेफ़्ट आर एल ए, तो एक्यूमुलेटर को ये लेफ़्ट रोटेट कर देगा। तो इस तरह से आप एक्यूमुलेटर को भी रोटेट कर सकते हैं। नेक्स्ट कहता है कि रोटेट थ्रू कैरी। अगर हम कहते हैं कि अब R R C rotate right through carry, तो अब ये कैरी के थ्रू जो है ना वो राइट रोटेट हो जाएगा। फिर हम कहते हैं कि R L C rotate left through carry, अब कैरी के थ्रू ये लेफ़्ट भी रोटेट करेगा हमारे अक्यूमुलेटर को, ठीक हो गया। अब serializing the data, serializing the data का क्या मतलब है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि अब इसमें क्या होता है, हम डाटा को सेंड करते हैं वन बिट की फॉर्म में at one time through a single pin of microcontroller. अब इसमें हम क्या करते हैं कि डाटा को सेंड करते हैं in a specific time microcontroller के ऊपर, राइट।
वन बाइट का डाटा, अब देखें कि one byte of data sending a byte of data, पूरा एक बाइट सेंड कर देते हैं माइक्रो कंट्रोलर के ऊपर। इसके दो तरीके होते हैं कि लेट सपोज आपने the first method is using the, अब सीरियल पोर्ट हम यूज़ करते हैं, आ, उसको यूज़ करते हैं डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए ओवर द सीक्वेंस, राइट। अब या तो आप सीरियल पोर्ट के थ्रू डाटा को सेंड कर सकते हैं। सेकंड जो हम डाटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, second method of serializing the data आपके पास ये है कि आप डाटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं one bit at a time and control the sequence, मतलब एक टाइम पे आप एक ही बिट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट में है कि in many new generation of device such as LCD या ROM, ADC, serial versions are becoming popular and they take less space on a printed circuit board. तो अब के जो एल सी डीज़ या रोम्स आ रहे हैं उसके अंदर हमारे पास जो सीरियल वर्जन्स हैं वो काफ़ी पॉपुलर हैं और इन काफ़ी साइज़ भी उनका काफ़ी कम होता है। अब यहाँ पर देखें कि अब किस तरह से ये डाटा को सीरियलाइज़ कर रहा है कि एक बाइट ऑफ डाटा जो है सीरियली ट्रांसफ़र कर रहा है। यहाँ पर आप देखें कि हम कहते हैं कि कैरी को मूव कर दो किसी भी पिन में of the ports 0 to 3 using the rotate instruction. तो इस तरह से आप जो है अपने डाटा को सीरियलाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख लें कि अब ए को आपने स्वैप करना है तो वो किस तरह से, अब एक्यूमुलेटर को स्वैप किस तरह से कर सकते हैं। तो अब जो आपके फोर, अब एक बाइट में एट बिट्स होते हैं, फोर बाइट्स एक तरफ, फोर बाइट्स एक तरफ, जो लोअर निबल है और हायर निबल है दोनों को वो आपस में स्वैप कर देगा। वो किस तरह से करेगा, एक एग्जांपल इसकी यहाँ पे देख लेते हैं कि अब देखें, अब हमने उसको, अ, वैल्यू दी है कि मूव ए सेवेंटी टू, अब सेवेंटी टू की वैल्यू हमने उसको दे दी है और नेक्स्ट हमने दे दिया कि स्वैप, स्वैप ए, तो अब जो ए में वैल्यू जाएगी वो आ जाएगी ट्वेंटी सेवन। तो इस तरह से हम स्वैप इंस्ट्रक्शन को यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये हमारे पास स्वैप की भी एग्जांपल आ गई कि किस तरह से हम एक्यूमुलेटर को स्वैप कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने arithmetic and Logic Instructions और डिफरेंट प्रोग्राम्स हमने देख लिए। I hope so आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। आपके, आप में से किसी का भी कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में वो पूछ सकता है, हम उसको आंसर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।